चारों काफी खुशी-खुशी आपस में बाती कर रहे थे और तबी अचानक रेस्टरॉंट का दर्माजा बाहर से बुला गया साथ से आठ लोग एक के बाद देख करके रेस्टरॉंट के अंदर आने लगे जो उन लोगों के सबसे आगे खड़ा था वो थोड़ा सा शौट था और उसकी उम्र 30 या 35 के करीब लग रही थी उसके पीछे जो आदमी था उसने अर्मानी का टक्सी दो सूट पहना हुआ था और अपने हाथों में बहुत महंगी घड़ी पहनी हुई थी वो आदमी उन्हीं काफी जाना पहचाना लग रहा था उस आदमी को देखकर शौटी ने नाराज लगते हुए कहा अरे वो आदमी तो डेविड है ना लगता है कि आज हमारा सामना हमारे दुश्मन से ही हो चुका है बुझे यकिन नहीं होता कि यहां आते ही हमारी बुलाकात इन जैसे लोगों के साथ हो जाएगी वो लोग असल में हिस्ट्री ब्रैंट की डिजाइन टीम थी जो इंसान डेविड के सामने था उसका नाम मुकेश था वो डेविड का राइट हैंड था और डिजाइन टीम का वाइस डारेक्टर था शुरुति के शब्दों में वो डेविड का गुंडा था डेविड और बाकी लोग आपस में बाते कर रहे थे तो इसलिए उन्होंने सोल ब्रैंट के टीम को नोटिस नहीं किया उसके बाद वो लोग पास में ही एक कमरे में जाकर बैठ गए हाला कि वो उन्हें देख नहीं पा रहे थे मगर उनकी तेज और आरगेंट आवाज माही और उसके ग्रूप तक काफी क्लियरली पहुँच रही थी उन्हें से एक ने काफी एक्साइटिड लगते हुए कहा इस बार बॉस का काम वाकई में बहुत ही जादा अच्छा है आप तो काफी आसानी से उन फॉर्टनर्स को चौका दोगे इस बात पर मुकेश ने कहा बॉस तो वाकई में कमाल है मुझे समझ नहीं आता कि आप हर बार इतने क्रियेटिव आइडियास कहां से लाते हो मुझे पूरा यकीन है कि आपका ये डिजाइन बहुत ही जादा पॉपुलर हो जाएगा किसी ने कॉमेंट करते हुए फिर कहा डेविट की वरक मैंशिप और उसकी स्किल्स वाकई में टॉप नौच है मुझे नहीं लगता ऐसा कोई डिजाइन एक या फिर दो साल में बनाया जा सकता है ऐसे डिजाइन को बनाने के लिए बहुत महनत लगती है और बॉस ने जरूर इसकी तैयारी पहले से ही कर ली होगी और उन्होंने हम सबसे इस डिजाइन को छुपाया होगा और हमें इसके बारे में कुछ नहीं बताया कमरे से इस तरह की आवाजे सुनकर शुरूती ने अपना मूँ बनाते हुई कहा ये लोग बढ़ा चड़ा कर बाते करने में कितने माहिर है बहतर होता अगर ये लोग मर जाते ये सुनकर माही मुस्कुराने लगी मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया डेविड को एक बार फिर से देखकर आदी को पहली की तरह बिलकुल भी कोई emotional stress में हिसोस नहीं हुआ मगर जब उसने उन लोगों की बाते सुनी तो उसके चेहरे पर थोड़ी सी परिशानी चा गई जब आदी वापस लोटा था तो उसने डेविड के सारे रिलीज किये गई डिजाइन को देखा और उसे अपने सारे experts included थे ऐसे में आधी को ये समझ नहीं आया कि डेविड ने उन्हें यूज करने के लिए कैसे मनाया मगर ये बात तो साफसाहिर थी कि उनके बिना डेविड अब तक fashion industry में सर्वाइव नहीं कर पाता जिस काम को वो इस बार exhibit करने वाला था वो शायद उन लोगों का ही hard work होगा दो दिनों के बाद Lorraine Fashion Week officially शुरू हो गया इस Fashion Week में कई सारे stars और world famous designer की gathering हुई ये सिर्फ fashion hobbyist और model का ही event नहीं था ये वक्त नई designer के लिए अपना नाम international fashion industry में famous करने के लिए भी बिल्कुल सही था इस point पर Indian newspaper की entertainment section पर Lorraine Fashion Week की ही खबर चाय होई थी उन खबरों में या तो किसी celebrity के invite होने की खबर थी या फिर किसी इंसान के बहदरीन लुक की खबर थी कई सारी celebrities ने अपने social media account पर event जाने की photos पोस्ट की सच तो ये था कि international fashion show होने के ना थे guest को किसी brand या फिर investor की invitation की सिरूरत थी इस event में कोई भी बिना invitation की नहीं जा सकता था fashion week के दोरान 40% invitation fashion media को दिये जाते थे 30% invitation famous fashionista और designers को दिये जाते थे 10% invitation special guest को दिये जाते थे 10% top clients को दिये जाते थे और बागी के 10% invitation special reservation के लिए रखे जाते थे दूसरे शब्दों में entertainment industry के celebrity guest में से सिर्फ 10% को ही represent कर सकते थे और उनमें से जाधा तर लोग front seat पर नहीं बैठ सकते थे fashion industry में बैठने की जगा इंसान के position को symbolize करता था जो कोई भी front row पर बैठता था उन्हें industry के सबसे valued guest माना जाया करता था जिन लोगों ने अपने social media account पर photos post की और ऐसा दिखाया कि वो invited थे सच तो ये था कि उनके पास उस event में एक seat तक नहीं थी उन्होंने अंदर जाने के लिए पैसे दिये और entrance के पास घूमते हुए कुछ तस्वीरे खीचने लगे और उन लोगों को धोगा दिया स्टेज के दोनों साइट पर गेस्ट पैठे हुए थे सेलिब्रिटी जिनने invite किया गया था उन्होंने अपने outdated appearance पर बहुत महनत की और उन्होंने काफी elegantly red carpet पर अपना कदम रखा उन्होंने अपने assets को खुबसूरती से flaunt किया और अपने सबसे best look को camera के सामने present किया और फिर अपनी assigned seat की तरफ जाने लगे इंटरनाशनल fashion shop publicize करने के लिए यूज नहीं किया जाता था मगर live streaming की normalcy की वज़ा से घर पर बैठे लोग event को देख सकते थे इंडिया की एक popular site को पूरे event की live streaming का exclusive rights मिला सब लोग उस streaming site पर काफी impress लगते हुए देख रहे थे और सारे international level की celebrities की appearance को एक एक करके judge करते हुए उनके कपड़ों पर comment कर रहे थे लोगों ने live streaming के comment section को पूरी तरह से भर दिया जिन में से कुछ ने comment करते हुए लिखा oh my god मैंने अपने favorite all hando को देखा पानी के लिए अपना सब कुछ दाव पर लगा रहे है अरे ये क्या मुझे रागनी दिखाई दे रहे है उसने तो कुछी वक पहले entertainment industry को quit कर लिया था ना वो यहाँ पर front row पर बैठी है लगता है कि पूरे इंडिया में आज तक सिर्फ fashion industry के लोगों के लिए ही रिजव की जाती है हाला कि रागनी entertainment industry की आर्टिस नहीं रही मगर वो history brand की founder जरूर है अच्छा तभी मैं सोचूं कि वो front row तक कैसे पहुँची इंडियन actress की जलन भरी निगाहों के बीच रागनी ने एक history brand की dress पहनी हुई थी जो pregnant औरतों के लिए बनाया गया था और इसके लावा उसने काफी खौपसूरत जूल्री भी पहनी हुई थी वो दीरे से जाकर अपनी seat पर आराफ से बैट गई और उसने मन ही मन में कहा तो क्या हुआ अगर मैंने entertainment industry को छोड़ दिया है मैंने वैसे भी कभी उस circle की परवा नहीं की जिनका class बहुत कम था रागिनी को वहाँ देखकर एक Indian journalist ने उसे काफी अच्छी तरह से greet करते हुई कहा Mrs. Ragnini, ये तीसरी बार है जब history brand international fashion week में इंडिया को represent कर रहा है इसके बारे में आपका क्या कहना है रागिनी ने काफी प्यार से मुस्कुराते हुए उस journalist से कहा मुझे बहुत खुशी है कि history brand को इतने बड़े मंच पर recognize किया जा रहा है मुझे इस बात की भी बहुत खुशी है कि मुझे अपनी देश की खुबसूरती और उसके variety of colors को एक international stage पर demonstrate करने का मौका मिल रहा है रागिनी का ये जवाब लोगों को काफी अच्छा लगा और देश के patriotic members को रागिनी के इस जवाब से काफी खुशी हुई और उन्होंने comment करते हुए streaming site पर लिखा रागिनी की personality को site में रख कर दिखा जाए तो वो वागई में बहुत काबिल है चाहे कोई भी बात हो मगर रागिनी ने international presence में हमारे देश के लिए काफी कुछ contribute किया है जज की assessment के बाद ही brand को official invitation मिल सकता था ऐसे में इंडिया के सिर्फ तीन brands को ही assessment का पास मिला रागिनी के साथ हिस्ट्री brand के designer डेविट का भी interview लिया जा रहा था रिपोर्टर्स ने डेविट की तरफ देखते हुए उससे पूछा Mr. David, हिस्ट्री brand के design ने दो साल पहले दुनिया को हिला दिया था यहादा कि fashion industry में history brand की वज़ा से oriental fashion fever शुरू हुआ इसके बावजूद भी आपकी performance पिछले साल कुछ जादा कुछ खास नहीं थी तो क्या इस साल आप हमारे लिए कोई surprise लाए हो डेविट को इस बात की काफी खुशी थी कि वो कई सारे इंडियन और international journalist के बीच खड़ा था और उसे बहुत proud महसूस हो रहा था मगर जब उसने ये सुना कि पिछले साल history brand की performance कुछ खास नहीं थी तो उसके चहरे का expression बदल गया मगर इसके बावजूद भी उसने confidently जबाब देते हुई कहा इंडरनेशनल fashion week में मैं जो प्रेजन करने जा रहा हूँ उस पर मैंने दो सालों से काम किया है और मुझे पूरा यकीन है कि इस साल मेरी मेहनत किसी को डिसपॉइंट नहीं करेगी तब ही आचानक कई सारे मीडिया वाले entrance की तरफ मुढ कर देखने लगे स्ट्रीमिंग साइट के चैट रूम पर भी कई सारे कॉमेंट आने लगे और सब की जुबान पर सिर्फ एक ही नाम चाया हुआ था माही ब्रो, माही ब्रो, माही ब्रो बाकी फीमेल स्टार की तुलना में जिन्होंने काफी extravagant outfit पहने हुए थे माही ने एक simple champagne color का two-piece waist और dress पहनी हुई थी dress pair और collar area पर कुछ stitches के अलावा माही ने कोई और extra ornaments नहीं बहने हुए थे माही की dress दिखने में काफी clean और sleek थी, जो कि सबकी उम्मीदों से परे था International Fashion Week के दौरान सारे महमान वहाँ पर shows देखने जाते थे मगर सच तो ये था कि असल में लोग show देखने के अलावा खुद show बनने जाते थे वो लोग event को पूरी तरह से transform करके उसे एक attention seeking contest बना देते थे इंडिया की situation इससे भी कई गुना जादा बत्तर थी माही के simple और neat dressing की वज़ा से कई सारे foreign journalist और fashion industries के लोगों को उसे लेकर एक positive impression मिला इसके अलावा इस खबर के बीच के माही assassin film का main lead role play करने जा रही थी माही को internationally काफी exposure मिला जिसकी वज़ा से कई सारे foreign journalist ने उसे interview किया और इस बात को change किया कि Indian artist को foreign platform पर neglect किया जाता था live streaming पर माही को देखकर उसके fan काफी excited लगने लगे माही की appearance की वज़ा से रागिनी के जहरे का expression काला पड़ गया मगर जब उसने देखा कि माही पीछे वाले रो की तरफ चल कर जा रही थी तो रागिनी को काफी तसल्ली मिली रागिनी ने मुस्कुरा कर मन ही मन में कहा आला कि माही के पास कई सारी endorsement है मगर उसने कभी किसी clothing brand को endorse नहीं किया ऐसे में मुझे पूरा यकीन है कि उसे किसी बड़े brand की invitation नहीं मिली होगी और जिन लोगों को magazine के थूँ invitation मिलता है उन्हें आमतार पर back row की seat ही मिलती है मिझे तो लगता है कि माही के पास अपनी कोई seat ही नहीं होगी इसके बारे में सोचते हुए रागिनी फ्रांट रो पर बैट कर मुस्कुराते हुए लास्ट रो की तरफ चल कर जा रही माही की तरफ देखने लगी रागिनी को दिल से बहुत खुशी हो रही थी और उसने मन ही मन में कहा तो क्या हुआ अगर तुम इस वक्त entertainment industry के top पर हो इस जगा पर तुम्हारी कोई आउकात नहीं है रागिनी बेहत खुश लग रही थी और वो कई सारे industry के experts के साथ खुशी-खुशी बातने कर रही थी मगर अगले ही पल में जब उसने पीछे मुड़ कर देखा तो वो पूरी तरह से दंग रह गई रागिनी ने देखा कि लास्ट डो में बैठी सारी का शुकला से पात करने के बाद माही फ्रंट डो पर आगर एक खाली seat पर बैठ गई माही को फर्स्ट डो की seat पर बैठते हुए देखकर रागिनी बिल्कुल भी खुश नहीं लग रही थी मगर जल्द ही उसके चहरे का एक्सप्रेशन बदल गया और उसने मन ही मन में कहा जाने किसे पता कि यहां तक पहुँचने के लिए उस लड़की ने क्या कुछ किया होगा वो तो इंडियन एंटेटेंबेंट इंडस्री की सो कॉल टॉप स्टार है आफ्टर आल उसे ऐसी चीजें करने की आदत पढ़ चुकी होगी अव्यसली वो यहां बैटने के लिए आन्कॉलिफाइड है मगर फिर भी वो अपनी गंदी हरकतों की वज़े से यहां पहुच गई हाला कि वो अपने इग्नोरेंट फैंस को धोका दे सकती है मगर फैशन इंडस्ट्री के लोग एक ही बार में समझ जाएंगे कि यहां कुछ तो गड़ पर चल रही है स्टेज पर खड़े होस्ट ने फैशन वीक के शुरू होने की अनाउंसमेंट की और सब लोग स्टेज की तरफ फोकस करने लगे कई सारे बड़े ब्रांट अपने रिलीज किये गए नई डिजाइन्स को प्रेजन्ट करने लगे और वहां का महौल काफी प्लेजन्ट लग रहा था स्ट्रीमिंग साइट पर मौजूद सारी ओडियन्स भी काफी इंप्रेस लग रही थी और इसके साथ ही साथ वो इंडियन ब्रांट के अपेरेंस का भी इंतजार कर रहे थे लोगों ने कॉमेंट करते हुए कहा हिस्ट्री ब्रांट की बारी कब आएगी? मैं तो बहुत ही ज़ाधा एक्साइटिर हूँ हर साल फैशन वीक में जो ब्रांट अपनी कंट्री को रेप्रेसेंट करता था उस ब्रांट का इंफ्लोएंस अपनी कंट्री में काफी बड़ा होता था एक पूरे देश को रेप्रेसेंट करने का मतलब ये था कि उस ब्रांट के डिजाइनर को पूरे देश में टॉप लेवल की पोजीशन पर होना चाहिए जज की असेस्मेंट के बाद ही ब्रांट को ओफिशल इन्विटेशन मिल सकता था ऐसे में इंडिया के सिर्फ तीन ब्रांट को ही असेस्मेंट का पास मिला उन में से एक मून ब्रांट था जो कि निखिल अरोडा के अंडर था जो इंडिया का टॉप डिजाइनर माना जाता था दूसरे हिस्ट्री ब्रैंड थी और तीसरी सोल ब्रैंड थी जिनी जजिस ने खुद पास किया निखिल अरोडा पहला इंडियन डिजाइनर था जिसे इंटरनाशनल स्टेज पर अटेंशन मिली मगर उसका स्टाइल इंटरनाशनल ओडियन्स के पसंद के अकॉर्डिंग डिजाइन किया गया था ऐसे में हिस्ट्री ब्रैंड वो पहली ब्रैंड थी जिसने फैशन इंडस्री में इंडियन एलिमेंट की ब्यूटी को देमोंस्रेट किया शुरुआत में सोल ब्रैंड हिस्ट्री ब्रैंड के टक्कर की थी मगर एक साल की इन अक्टिविटी के बाद सोल ब्रैंड ना ही सिर्फ इंटरनेशनल लेवल पर बलकि इंडिया से ही पूरी तरह से गायब हो गई मगर अब दो रीसेंट रिलीजिस के बाद सोल ब्रैंड धीरे धीरे करके मार्केट में वापस लॉट रहा था फॉर्चनेटली इस फैशन वीक में सोल ब्रैंड को शो का साइट डिश माना जा रहा था या फिर उसे एक ऐसा ब्रैंड बुलाया जा रहा था जो हिस्ट्री ब्रैंड के स्टाइल को कॉपी कर रहा था ऐसा लग रहा था जैसे कि सोल ब्रैंड हिस्ट्री ब्रैंड की काली परच्छाई में छुपा हुआ था फैशन इंडस्ट्री में ये काफी आम बात थी कि सब लोग सिर्फ फर्स प्लेस पॉजिशन को ही याद रखते थे सारे फैन और इंडिया के सारे फैशन हॉबियस्ट्स जो इवेंट की लाइफ स्ट्रीमिंग देख रहे थे यहाँ तक कि कई सारे ओवर्सीज प्रोफेशनल भी जो इंडिया के फैशन ग्रोथ में इंट्रेस्टेट थे वो भी उनका काम देखना चाहते थे निखिल अरुणा के मून ब्रैंट की प्रेजेंटेशन खतम होने के बाद स्टेज के बड़ी से स्क्रीन पर हिस्ट्री ब्रैंट का नाम दिखाई दिया इस पॉइंट पर सब लोगों का ध्यान स्टेज पर था यहां तक कि वहां मौजूद फैशन गुरू आडम ने भी अपनी पीट सीधी कर ली और वो ध्यान से फोकस करने लगा म्यूजिक की आवास के साथ मौडल्स धीरे-धीरे करके हिस्ट्री ब्रैंट की कपड़े पहने स्टेज पर आने लगे जब सबसे पहली मौडल्स स्टेज पर दिखी तो सबके होश उड़ गए सारी मौडल्स दिखने में बेहत खूपसूरत लग रही थी इंडिया के ट्रडिशनल कल्चर की नाच्रल वाइब काफी खूपसूरती से एक्स्प्रेस की जा रही थी और हर एक आउट्विट में स्ट्रॉंग ओरियंटल फ्लेवर दिखाई दे रहा था कपड़े के हर एक धागे और हर एक एम्रॉइडरी में इंडियन एलिमेंट की खूपसूरती बेहत अच्छी तरह से प्रेजन्ट की जा रही थी सबसे जरूरी बात इन Rainbow Feathers में इंडिया के Innocent Wisdom की Embroidery प्रेजन्ट की जा रही थी जिसे Golden Embroidery और कई सारे Traditional Craft में बनाया गया था History Brand के डिजाइन को देखकर लोगों ने कॉमेंट करते हुए गहा Oh my God! ये तो बेहत खुबसूरत है! It is really mind-blowing! जो काफी पहले राजा महराजाओं की जमाने में हुआ करता था आज के जमाने में ऐसा कुछ करना काफी complicated बना जाता है कुछ meters के कपड़े को तयार करने में ही कही महीने लग जाते है ये कितना unique है! Indian culture वाकई में काफी magical है! जो लोग fashion को थोड़ा बहुत समझते थे और उनकी नजरें model से हटी नहीं पा रही थी इस पल में live streaming के site पर जो Indian fans थे वो काफी emotional महसूस कर रहे थे और उन्हें बहुत गर्फ महसूस हो रहा था लोगों ने comment करते हुए कहा Oh my God! History brand के design बेहत खुबसूरत है हमारा Indian culture तो वाकई में काफी stunning है ये तो वाकई में बेहत खुबसूरत है History brand ने हमें बिल्कुल भी निराश नहीं किया उनके design को देखकर तो मेरे शरीर में wrong टे खड़े हो गए ये तो इंडिया का बेहत पुराना traditional culture है मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैं धीरे-धीरे करके रागनी की fan बन रही हूँ लोगों की तारीफों के बीच किसी ने भी notice नहीं किया कि एक कोने में जहां रोश्नी काफी कम थी एक delicate डिखने वाले आदमी के चहरे का रंग उड़ चुका था उसके होट काप रहे थे और उसके चहरे पर परिशानी चाही हुई थी आदी मुखर जी ने नाराज लगते हुए मन ही मन में कहा Rainbow Feathers ये Rainbow Feather मेरा डिजाइन है मैंने इसके ड्राफ्ट को डिजाइन करने के लिए छे महीनों तक मेहनत की थी और फिर दो साल तो मैंने इस स्किल को सीखने में ही लगा दिये मैंने अपने हाथों से सुई धागे के साथ इस डिजाइन को बनाया था ये वही डिजाइन है जिसके बारे में डेविड ने मुझ से जूट कहा था कि सैंपल रूम में आग लगने की वज़े से मेरे सारे ड्राफ्ट पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गए मगर अब ये डिजाइन लरेन इंटरनेशनल फैशन वीक में मेरी आँखों के सामने दिखाई दे रहा है मुझे इस बात की बिल्कुल भी खुशी नहीं हो रही है कि मैंने जो खोया था वो इस वक्त मेरी आँखों के सामने है बलकि मेरे अंदर गुस्सा और नफ्र अच्छाई हुई है मेरा दिल इस वक्त बुरी तरह से दुख रहा है रेन्बो फैदर्स मेरा डिजाइन है जिसे किसी और ने धोके से मुझ से छीन लिया था आदी मुखर जी की आँखों में गुस्सा दिखाई दे रहा था गुस्से में उसकी सर की नसे फट रही थी और उसकी सांसे फूल रही थी उसका मासूम चहरा गुस्से में लाल बढ़ चुका था और उसके सर पर खून सवार हो चुका था उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कि वो अभी इसी वक्त डेविट की जान ले लेगा जैसे ही हिस्ट्री ब्रैंट के दिजाइन स्टेज पर अपियर होने लगे सामने वाली फ्रंट सीट पर बैठी माही को घबरहाट महसूस होने लगी और उसका सबसे पहला रियाक्शन ये था कि वो आदी मुखरजी के रियाक्शन को अब्सर्व करे जब उसने देखा कि आदी की हालत वाकई में बच से बत्तर होती जा रही थी और उसे देखकर ये बात साबसाहिर थी कि आदी मुखरजी किसी भी वक्त टूटकर बिखरने वाला था तो माही ने खबराते होई मन ही मन में कहा आज से पहले मैंने कभी आदी की इतनी बुरी हालत होते होई नहीं देखी है कि भगवान आदी को इस तरह देखकर तो मुझे बहुत डर लग रहा है लगता है कि डेविट जिस काम को लेकर सबसे ये बोल रहा था कि वो दो साल से महनत करता हुआ आ रहा है वो असल में आदी की अपनी डिजाइन है इन फैक्ट इस वक बात सिर्फ इस डिजाइन की नहीं है बलकि इस सो कॉल प्रोड़क्ट को शायद खुद आदी ने अपने हाथ से परसनली बनाया होगा मुझे अब याद आ रहा है कि आदी ने कई बार मुझसे ही कहा था कि उसका सबसे परफेक्ट डिजाइन किसी आग में बरबाद हो गया था आदी ने मुझे उसका नाम भी बताया था जो कि रेंबू फैदर था कहीं ये डिजाइन वही तो नहीं है हिस्ट्री ब्रैंट के डिजाइनर ने एक बार फिर अपने डिजाइन से पूरी दुनिया के होश उड़ा दिये सारी जर्नलिस्ट डेविट का इंट्रिव्यू लेने दोड़कर उसकी पास गए एक फॉरण जर्नलिस्ट ने डेविट से पूछा डेविट ने मुस्कुरा कर काफी प्राउडली जवाब देते हुए कहा वहाँ माजूद एक इंडियन जर्नलिस्ट काफी इमोशनल लग रहा था और उसने डेविट से पूछा डेविट डेविट आपने तो सच में कमाल कर दिया है क्या आप हमें बता सकते हो कि इन कपड़ों में आपने किस एजिन डिजाइन को यूज़ किया है हमने सुना है ये डिजाइन आपने खुद अपने हाथों से बनाया है क्या ये बात सच है डेविड ने हामी भरते होई अपना सिर हिलाया और उसने जबाब देते होई कहा जी ये बात बिलकुल सच है मैंने इस ड्रेस की एम्ब्रॉइटरी में गोल्डन थागे का इस्तमाल किया है और बाकी टेकनिक्स का इस्तमाल किया है मैंने अपने डिजाइन का ड्राफ्ट पूरी तरह से अपने हाथों से बनाया है मगर इसकी प्रोडक्शन को मेरे टीम ने पूरा किया है इस कलेक्शन में हम सब का इक्वल कॉंट्रिबूशन रहा है डेविड की कही ये बात सुनकर जनरलिस्ट ने उसे कॉंपलिमेंट करते हुए कहा डिरेक्टर डेविड आप वाकई में दिल के बहुत अच्छे हो सब लोग ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि डिजाइन ही कपड़ों की आत्मा होती है इसके अलवा मिस्टर डेविड इस बार आपकी डिजाइन दो साल पहले वाली डिजाइन से भी कई गुना जादा अच्छी है क्या आप हमें बता सकते हो कि इस बार आपकी सीरीज का नाम क्या है डेविड ने जवाब देते होए सब से कहा मेरे थीम का नाम इस बार रेंबो फैदर्स है जैसे ही माही ने डेविड का जवाब सुना तो उसकी आखों में गुस्सा छां गया और उसने गुस्से में नाराज लगते होए मनी मन में कहा इसका मतलब मेरा शक बिलकुल सही निकला ये डिजाइन वाकई में रेंबो फैदर्स ही है ये आदमी सच में बहुत ही जादा किरा हुआ है इसके अंदर इतनी भी शरम नहीं थी कि उसने इस डिजाइन का नाम तक नहीं बदला तब ही मैं सोचू कि हिस्ट्री ब्लैंट के डिजाइन को देखकर आदी का रेयक्शन इतना बुरा क्यों था माही आदी को ध्यान से देखने लगी जो कोने में बैठे डिम लाइट के नीचे गुसे में लाल हो रहा था और फिर कुछ देर तक सोचने के बाद माही ने अपना फोन उठाया और एक मैसेज टाइब करने के बाद उसे भेज़ दिया आदी को अपने फोन में वाइपरेशन महसूस हुई आदी ने अपना फोन निकाला और उसे अनलोग किया अपने खयालों में डूबे हुए आदी ने उस मैसेज को ओपन किया जैसे ही आदी ने उस मैसेज को देखा, तो उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कि उसके अंदर का जानवर, जो मन ही मन चिला रहा था, वो अब शांथ हो गया इवेंट में हर जगा डेविट की तारीफ हो रही थी, लाइब स्ट्रीमिंग बार-बार रिफ्रेश की जा रही थी और डेविट, जो मीडिया वालों से घिरा हुआ था, वो अभी भी अपनी तारीफों का पुल बना रहा था कोने में बैठे आदी मुखर जी ने धीरे से अपने चेहरे का मास को तारा, वोट कर खड़ा हुआ, और भीड के बीच खड़े होकर उसने सब से कहा रेंबो फैदर्स मेरा डिजाइन है, ये मेरा काम है जिसे मैंने खुद अपने हाथों से पूरा किया है आदी मुखर जी की आवाज सब के बेच इस तरह गूजी, जैसे की कोई आग में ठंडा पानी डाल रहा था वहां का माहौल अचानक शांत पढ़ गया, और सब एकदम से चुप हो गए सब लोगों की नजरें एक ही पल में देविट से लेकर उस आदमी पर पढ़ी, जिसके चहरे का एक्स्प्रेशन काला पढ़ चुका था उस आदमी का चेहरा काफी डेलिकेट और हैंसम था, मगर उसके चहरे का रंग उड़ चुका था और उसे देखकर ऐसा लग रहा था, जैसे की वो पूरे वेन्यू पर आग लगा सकता था अब तक डेविड सबकी तारीफों को काफी अच्छी तरह से इंजॉई कर रहा था मगर फिर अचानक उसने एक आवास सुनी, और उसे ऐसा महसूस हुआ, जैसे की उसे कोई बिजली का जटका लग गया आदी की आवास को सुनकर डेविड एक तम से पीछे मुड़ा, और उसने उस आदमी के चहरी को देखा उस आदमी के चहरी को देखकर डेविड टंक रहे गया, और उसने मन ही मन में गहा आदी, आदी मुखर जी, क्या मैं सच में आदी मुखर जी को देख रहा हूँ? लरेन इंटरनेशनल फैशन वीक में कैसे आ गया? इस पल में सबकी नजरे आदी मुखरजी पर हीटी की हुई थी. ऐसे में किसी ने भी डेविट के चैरे का घबराया हुआ एक्स्प्रेशन नोटिस नहीं किया. वहां मौजूद सारे मीडिया वाले और महमान कन्फ्यूजन के मारे एक दूसरे के तरफ देखने लगे. और कुछी देर बाद फाइनली वो लोग अपने होश में वापस लौटे. उनमें से एक जर्नलिस्ट ने आदी मुखरजी से पूछा, एक्सक्यूज मी सर, आप कौन है? आदी मुखरजी लोगों के साथ इंटरेक्ट करने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं था. यही वज़ा थी कि उसने अपने चेहरे पर मास्क लगाया हुआ था. और ऐसे इवेंट को अटेंट करने से पहले अपनी सेंस ओफ सिक्यूरिटी की वज़ा से खुद की आइडेंटिटी को छुपाया हुआ था. ऐसे में जब सब की नजरे उस पर थी, तो उसके लिए बोलना काफी मुश्किल था. आदी मुखर जी के पसीने छूटने लगे, मगर फिर भी भीड के बीच में से उसने किसी की चमकती हुई आँखें देखी और उसकी मन में जोशा गया. आदी मुखर जी ने जवाब देते हुई सब से कहा, मैं सोल ब्रेंट का चीफ डिजाइनर मिस्टर एम हूँ, मेरा नाम आदी मुखर जी है. जैसे ही आदी ने अपनी बात तोरी की, तो भीड में मौजूद सारे लोग हैरानी के मारे आपस में डिसकस करने लगे. अरे, ये आदमी तो सोल ब्रेंट का चीफ डिजाइनर? बहला, इस बात पर कौन यकिन करेगा? आखिर हिस्ट्री ब्रेंट के डिजाइन को कोई सोल ब्रेंट का डिजाइनर पूरा क्यों करेगा? डेविड हैरानी के मारे आदी मुखर जी की तरफ देख रहा था, जिसे वो पूरे दो साल के बाद देख रहा था. आदी को दिखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था, कि वो सड़कों पर दर बदर भटक रहा था, बलकि आदी काफी अच्छी तरह से ड्रेस अप हो कर आया था. यहां तक कि लोगों के सामने उसकी जो खब रहा थी, वो भी गायब हो चुकी थी, और यही वज़ा थी, कि डेविड उसे पहली बार में ही पहचान नहीं पाया था. डेविड को सबसे बड़ा शौक इस बात से लगा, कि आदी मुखर जी दरसल सोल ब्रेंड का चीफ डिजाइनर था. अब जाकर डेविड को पता चला, कि जो इनसान इतने वक्त से डेविड के खिलाफ काम कर रहा था, वो असल में आदी मुखर जी ही था. इसके बारे में सोचते हुए डेविड ने मन ही मन में कहा, तब ही मैं सोचूँ, तब ही मैं सोचूँ कि सोल ब्रेंड के डिजाइन आदे मुखर जी के डिजाइन स्टाइल से इतनी मिलती जूलती क्यों रगती थी, सच तो ये था, कि सोल ब्रेंड का डिजाइनर खुद ही था यह आदमी तो सच में बहुत लगी निकला कि डीविड की आँखों में गुस्सा चाया हुआ था उसके चेहरे पर कुछ दिर पहले जो पैनिक और डर दिखाई दी रहा था वो अब दीरे-दीरे करके एरगेंस और गुस्से में बदल गया और उसने मन ही मन में कहा हादी मुखर जी हम दोनों पिछले दो साल से एक दूसरे से नहीं मिले मगर इसके बावजूद भी मैं ये बात दावे के साथ कह सकता हूँ कि तुम अब भी पहले जितने ही बेवकूफ हो तुम्हें क्या लगा कि सोल ब्रेंड के सपोर्ट से तुम मुझे हरा सकते हो तुम्ह सिर्फ लोगों ने अजीब नसरों के साथ आदी मुखर जी की तरफ देखा यहां तक कि लाइव स्ट्रीमिंग के चैनल पर जो इंडियन फैंस थे वो भी काफी बुरी तरह से आदी को नीचा दिखाने लगे और उन्होंने कॉमेंट करते हुई कहा अरे आखिर ये आदमी हिस्ट्री ब्रैंड का नहीं बल्कि उसके खुद का डिजाइन है ये सच में काफी गिरी हुई हरकत है अगर हिस्ट्री ब्रैंड ने इंडियन स्टाइल को दुनिया के सामने एक्स पोस नहीं किया होता तो बहला सौल जैसे ब्रैंड को इंटनेशनल फैशन वीमें मिलने का मौका कैसे मिलता? Soul Brand ने तो International Stage पर इंडिया की बेज़दी कर ली मैं तो चाहती हूँ कि ये लोग जल से जल Fashion Week से निकल जाएं हमें इनकी बज़ा से और बेज़दी नहीं सहनी Online comment में से कुछ rational लोगों ने अपना शक बया किया और उन्होंने comment करते होई लिखा मुझे तो लगता है कि इसके पीछे कोई गहरा राज है अगर Soul Brand के डिजाइनर के अंदर थोड़ा सा भी common sense होता तो वो इस तरह के event में इतनी बड़ी बात बिना किसी सबूत से बिर्कुल नहीं कहते दर असल Soul Brand के कपड़े वाकई में बहुत अच्छे है इस बार उन्हें किसी तरह लरेन International Fashion Week का invitation मिल गया जिसका मतलब ये है कि Soul Brand को internationally recognize किया जा रहा है ऐसे में उन्हें ये सब करने की कोई जरूरत नहीं थी है ना हाला कि कुछ लोग Soul Brand को सपोर्ट कर रहे थे मगर जल्द ही History Brand के सपोर्टर ने उन लोगों को शांत कर दिया और कॉमेंट करते होई लिखा तुम लोगों को क्या लगता है कि एक नकलची बंदर डिजाइनर के अंदर common sense नाम की कोई चीज हो सकती है यह इंसान तो खुदी इतना बेवकूफ है और उसे लगता है कि हम भी उसी की तरह बेवकूफ है इसने तो एक पूरे साल तक कुछ भी डिजाइन नहीं किया और इसके अलावा हाल ही में इस Brand का हर एक डिजाइन सिर्फ History Brand की स्टाइल की कॉपी ही है यह तक कि जब उन्हें Golden Award मिला था उसमें भी उन्होंने History Brand की कॉपी ही की थी एक बार नकलची बंदर को सक्सेस मिल जाती है तो वो छोटी मोटी जीज की साथ खुश नहीं होते और यहीं वज़ा है कि आज उसने सब के सामने ये तक कह दिया कि History Brand ने उसके काम को चुराया है मुझे तो यकीन नहीं होता कि लोग इतनी गिरी हुई हरकत भी कर सकते है ओनलाइन स्रीमिंग साइट के साथ ही साथ वेन्यू में भी लोगों की बीच डिसकेशन हो रही थी लोग अजीब नस्रों के साथ आदी मुखर जी की तरफ देख रहे थे वहां मौजूद एक रिपोर्टर ने पूछा मिस्टर मुखर जी कुछ दिर पहले आपने कहा कि Rainbow Feathers आपके डिजाइन है आपकी इस बात का मतलब क्या है आदी मुखर जी ने जवाब देते हुए इस रिपोर्टर से कहा मेरी इस बात का मतलब वही है जो मैंने कहा Rainbow Feather मेरी डिजाइन है डेविड ने मेरा काम चुराया था उसने ना ही सिर्फ Rainbow Feathers के डिजाइन को चुराया बलकि Spring Garden के थीम को भी मुझसे चुराया था आदी मुखर जी के इस बात से वहाँ मौजूद सारे जर्नलिस्ट काफी कंफियूस लगने लगे और उनमेंसे एक ने कहा ये आप क्या बोल रहे हो लोगों को यकीन नहीं हो रहा था कि आदी मुखर जी ने सब के सामने ये कहा कि दो साल पहले जिस डिजाइन के साथ डेविड ने International Fashion Industry को हिला कर रख दिया वो असल में आदी मुखर जी की ही डिजाइन थी आदी मुखर जी ने एक एक करके दस थीम के नाम बोल दिये जिसे History Brand ने रिलीज किया था और फाइनली उसने सब से कहा Lotus Flower Breaks the Surface जंगल, Late Autumn वगएरा वगएरा जैसे कई सारे डिजाइन के ड्राफ्ट डेविड ने मुझसे चोरी किये थे वही कोने में खड़ी जब डेविड ने आदी मुखर जी के ये शब सुने तो वो जोर-जोर से हसने लगा डेविड ने मन ही मन में कहा आदी के चहरे पर अफसोस दिखाई दे रहा है उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि मरने से पहले वो एक आखरी कोशिश करना चाहता है अब मैं ये बात अच्छी तरह से समझ गया कि मुझे इस बेवकूफ इंसान से डरने की कोई जरूरत नहीं है मुझे तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ी और इस इंसान ने खुद को ही मौद के मूँ में धक्का दे दिया आज सोल ब्रेंट के डिजाइनर आदी मुखरजी ने सब के सामने जो कुछ भी कहा वो सब के लिए काफी शॉकिंग था उसने सबसे ये कहा कि औरियेंटल स्टाइल का लेडिंग फिगर वही डिजाइन जिसे खुद फैशन गुरू ने काफी प्रेस किया था जिसकी वज़ा से डेविड को एक जीनियस डिजाइनर बुलाया गया था वो दरसल डेविड ने आदी से चुराया था जर्नलिस्ट ने अपना सवाल कंटीनियू करते हुए आदी मुखरजी से पूछा अगर आप जो कुछ भी कह रहे हो वो सच है तो फिर आपने इसके बारे में हमें पहले क्यों नहीं बताया और क्या आपके पास कोई सबूत है कि डेविड ने आपसे आपके डिजाइन ड्राफ को चुछ राया था आदी ने जवाब देते हुए जर्नलिस्ट से कहा जी नहीं आदी का ये जवाब सुनकर वहां मौजूत सारे लोगों की बोलती बंत हो गई और स्ट्रीमिंग साइट पर भी लोग आदी मुखर जी को कोसने लगे और उसे क्रिटिसाइज करने लगे ओ माइ गॉड ये आदमी तो सच में बहुत बड़ा बेवकूफ है इसे क्या लगा कि अगर ये सबसे कह देगा कि डेविट ने इसका काम चुराया है तो हम इसकी बात मान लेंगे और क्योंकि इसने कहा कि वो डिजाइन इसकी थी तो क्या वो सारे डिजाइन सच में उसी की हो जाएगी अगर मैं कहूं कि तुम्हारा बॉइफ्रेंड मेरा है तो क्या वो वाकई में मेरा बॉइफ्रेंड बन जाएगा सिर्फ अपनी जलन की वज़ा से उसे डेविट के ओपर इतना बड़ा इलजाम नहीं लगाना चाहिए था मुझे तो यकिन नहीं होता कि ये छोटा सा सोल ब्रेंड सेलेक्ट कैसे हुआ ये लोग तो सच में बहुत गिरे हुए है जब डेविट ने भीड में मौझूद लोगों का रियाक्शन देखा तो वो हसने लगा और वो काफी एक्साइटिड महसूस करने लगा असल में डेविट आदी को इस वक्त थांक्यू बोलना चाहता था क्योंकि आदी की वज़ा से डेविट का सारा डर मिट गया और उसे आगे से आदी को लेकर परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं थी वहां मौझूद एक जर्नलिस्ट ने डेविट से पूछा डेविट आपको मिस्टर आदी मुखर जी के इल्जाम के बारे में क्या कहना है डेविट ने काफी निराश लगते होई एक गहरी सांस ली और फिर उसने आदी मुखर जी की तरफ देखते होई कहा डारेक्टर मुखर जी ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है कि कोई इस तरह के इल्जाम मुझ पर लगा रहा है मगर एक इंडियन डिजाइनर होने के नाते जिसका स्टाइल काफी सिमिलर हो मैं आपके काम को काफी रिस्पेट करता हूँ क्योंकि हम दोनों ही इंडियन कल्चर को प्रमोट करने की कोशिश कर रहे है मगर इसके बावजूद भी आप सारे फैक्ट्स को बदलने की कोशिश कर रहे हो और मुझे इस तरह अटेक कर रहे हो आखेर आपके ये सब करने की बज़ा क्या है डेविड ने आदी मुखर जी के कहे इलजामों के खिलाफ अपनी नाराज की जदाई और इस पॉइंट पर वहां मौझूद ओफिशियल्स भी खुद को रोप नहीं पाए लरेन फैशन सुसाइटी के प्रेजिडेंट जो इंडस्ट्री में काफी रिस्पेक्टिबल सीनियर थे उन्होंने आदी मुखर जी की तरफ देखते हुई कहा प्रेजिडेंट की कही ये बात सुनकर आदी मुखर जी पिलकुछ चुप खड़ा रहा और उसने कोई जवाब नहीं दिया सच तो ये था कि डेविड ने सब कुछ आदी मुखर जी से चुराया था डिजाइन के ड्राफ्ट्स, कम्प्यूटर और वो नाम भी जो उन्होंने शेयर किया आफ्टर ओल डेविड ही वो इंसान था जो ट्रेड मार्किंग पर काम किया करता था ऐसे में अगर आदी उन राप्ट्स को रीड्रॉ करता तब भी उन पर डेविड का ट्रेड मार्क था तो सबको यही लगता है कि आदी ने डेविड के डिजाइन की चोरी की थी प्रेजिदेंट के चहरे का एक्स्पेशन बत्तर हो गया जब उसने देखा कि आदी बिलकुल चुप खडा था तो उसने आदी की तरफ देखते हुए कहा I understand you might be unhappy with history always being above you or you could be angry that people are criticizing you of plagiarizing history's design however you are accusing another person of a serious offense under such circumstances do you know what the consequences are for this if you can't give me an acceptable excuse then we will have to remove soul brand's participation right away and also you will be blacklisted in the industry from now onwards official की criticism को face करते हुए और लोगों की बेजदी को देखते हुए आदी मुखर जी बिलकुल भी नहीं हिला और उसने प्रेजिदेंट की तरफ देखते हुए कहा what if I can prove what I said is true जब प्रेजिदेंट ने आदी की कही ये बात सुनी तो वो दंग रह गया और फिर उसने आदी से कहा if you can prove that what you said is real I will give you a fair judgment on behalf of the society ये सुनकर आदी मुखर जी ने हामी भरते हुए अपना सर हिलाया डेविद अपनी जगा पर casually चुप-चाप खड़ा रहा और उसके चेहरे पर घबराहट का कोई नावो निशान नहीं था डेविद रेइनबो फैदर्स के इंप्रेशन और डेविद उसे हरा सकता था आदी मुखर जी ने स्टेज पर खड़े मॉडल्स की तरफ देखा जिन्होंने रेइनबो फैदर्स की थीम के कपड़े पहने हुए थे और फिर उसने डेविद की तरफ देखते हुए गहा इससे पहले कि मैं अपनी बात साबित कर सकूँ मैं डारेक्टर डेविद से एक सवाल पूछना चाहूँगा आदी की कही ये बात सुनकर डेविद ने काफी confidently हामी भरते हुए गहा हाँ जरूर पूछो तुम्हे क्या पूछना है आदी मुखर जी ने काफी खडूस अंदास के साथ डेविद से पूछा इन छे कपड़ों में बहुत सारे traditional Indian techniques का इस्तमाल किया गया है इसके embroidery इन कपड़ों की खासियत है मैंने सुना है कि इन कपड़ों के embroidery आपने खोद अपने हाथों से की है क्या ये बात सच है आदी मुखर जी का ये सवाल सुनकर डेविद उसकी तरफ घूर कर देखने लगा और उसने मन ही मन में कहा लगता है कि ये लड़का मेरे लिए अपना जाल बिचारा है मगर मैं इसके जाल में फसने वाला नहीं हूँ डेविद ने हामी भरते हुए कहा हाँ ये बात बिल्कुल सच है इस तरह कि embroidery करना काफी मुश्किल है और यही बजाती कि मैंने इसे खुद अपने हाथों से बनाया था अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है तो मैं इस बात को साबित कर सकता हूँ डेविद ने मुस्कुरा कर मन ही मन में कहा आदी, क्या तुम्हें सच में लगता है कि बिना किसी चलाखी जब लोगों ने आदी मुखर जी का सवाल सुना तो इंडस्ट्री के कुछ लोग आपस में डिसकेशन करने लगे और उन्होंने कहा क्या आदी मुखर जी को ये लग रहा है कि डेविद ने इन कपड़ों को खुद क्रियेट नहीं किया मुझे तो लगता है कि आदी इस जंग में हारने वाला है डेविद एंडस्ट्री के काम में बहुत ही अच्छा है खास करके इस तरह की स्पेशल एंडस्ट्री और यहीं एंडस्ट्री की टेक्नीक इन कपड़ों में इस्तिमाल की गई है और तो और अगर आदी ये बात साबित कर भी लेता है कि डेविद ने इसकी एंडस्ट्री नहीं किये तो क्या वो ये बात साबित कर पाएगा कि ये काम उसका है आदी मुखर जी ने लोगों की बातों को इग्नोर किया और उसने जवाब देते हुए डेविद से कहा नहीं, तुम्हें कुछ भी साबित करने की कोई ज़रूरत नहीं है अपनी आसपास हो रही डिसकेशन को सुनकर डेविद ने मुस्कुराते हुए कहा कोई बात नहीं, लोगों के मन में शक होना और वो भी ऐसे वक्त पर काफी नॉर्मल है डेविद ने कपड़ों की तरफ देखते हुए सबसे कहा इंडियन फैशन कल्चर काफी स्पेशल और फैला हुआ है इसके टेकनीक बाकी चीजों से थोड़ी अलग है ये मेरा हमेशा से ही सपना रहा है कि मैं अपने कल्चर को इंटरनेशनल स्टेज पर रेप्रेजेंट करूँ और यही वज़ा थी कि सिर्फ डिजाइन के अलावा मैंने इसके स्पेशल हैंडिक्राफ्ट पर रिसर्च करने के लिए खुद को इन्वॉल किया पेपर पर की गई डिजाइनिंग से एक आइटम को क्रियेट करना मेरे लिए काफी मेनिंग्फुल प्रोसेस है आला कि ये बात ज़रूरी नहीं है कि अच्छे डिजाइनर को एक अच्छा टेलर भी होना चाहिए मगर एक डिजाइनर जिससे क्राफ्ट की अच्छी नॉलिज हो वो फैशन डिजाइनिंग की अंडरस्टेंडिंग को और मस्बूत कर सकता है डेविट की कही इस बात को उसके आसपास खड़े डिजाइनर ने काफी अच्छी तरह से अप्रिशियेट किया शुरू से लेकर अब तक आदी मुखर जी चुपचाप अपनी जगा पर खड़ा रहा जब डेविट ने अपनी बात पूरी की तो आदी अपनी जगा से हटा और वो धीरे से चल कर स्टेज की सेंटर पर जाकर खड़ा हो गया वहां मौजूद सारे लोग आदी पर पूरी तरह से फोकस कर रहे थे आदी जो कि सोशली काफी एंक्शियस था उसने काफी धीरे से अपना हर कदम आगे भढ़ाया जैसे कि वो बर्फ पर चल रहा था मगर वो ये बात अच्छी तरह से जानता था कि इस पॉइंट पर वो ना तो रुख सकता था और ना ही पीछे हट सकता था आदी मुखर जी ये बात अच्छी तरह से जानता था कि वो ये काम सिर्फ एक ही इंसान के लिए कर रहा था सब लोगों की अजीब नजरें आदी पर थी और वो स्टेज पर जब कर खड़ा हो गया आदी के स्लो मुमेंट की वज़ा से लोग काफी इंपेशन्ट लग रहे थे और लोगों ने कॉमेंट करते होई कहा अब ये आदमी क्या करने की कोशिश कर रहा है इस चोकर की वज़ा से एक अच्छा खासा इंटरनेशनल शो बरबाद हो चुका है मुझे तो लगता है कि सेक्यूरिटी गार्ड्स को इसे उठाकर बाहर फैंक देना चाहिए लोगों की नाराज की धीरे-धीरे करके बढ़ने लगी और उनकी बातों को इग्नोर करते होए आदी मुखर जी एक मॉडल के पास जाकर खड़ा हो गया जिसने रेंबो फैदर्स की ड्रेस पहनी हुई थी उसने धीरे से अपनी उंगलियों से एक्स्रा लाट स्लीव को फोल्ड किया और उसने कपड़े के अंदर का हिस्सा सबको दिखाया अगले ही पल में आदी मुखर जी ने गुस्से में डेविट की तरफ खूर कर देखते हुई उससे पूछा तो फिर ये मेरा दूसरा सवाल है क्या तुम मुझे बता सकते हो कि अगर ये डिजाइन तुमारी है तो तुमने अपने काम पर मेरे नाम की इंब्रॉइडरी क्यों की है आदी का ये सवाल सुनकर डेविट के जहरी का एक्स्पेशन बदल गया और उसने पूछा क्या ये तुम क्या बोल रहे हो एक हाई डेफिनेशन कैमरा ने जूम इन किया और बड़े से स्क्रीन पर उस एक्स्ट्रा लार्ड स्लीव के अंदर वाला हिस्सा दिखाई दिया वहाँ कुछ शब्द साफ साफ हिंदी में लिखे हुए थे आदी मुखर जी उस बड़े से स्क्रीन पर उस एंब्रोइटरी की हर एक डीटियल काफी साफ साफ दिखाई दे रही थी एक नाम आदी मुखर जी एक सोने के थागे से एंब्रोइटर किया गया था और वहाँ मुझूद हर एक इंसान ने और स्ट्रीमिंग साइट पर देख रहे सारे लोगों ने अच्छी तरह से देखा उस जगह पर कई सारे प्रोफेशनल ट्रांसलेटर्स भी मुझूद थे जब उन्होंने आदी मुखर जी के कहे शब्त सुने और बड़ी सी स्क्रीन पर नाम देखा तो वहाँ मुझूद कई सारे फॉरिनर्स तुरंत अपनी इंडियन पार्टनर से उस बात का मतलब पूशने लगे इंडस्ट्री के लोग ये बात अच्छी तरह से चानते थे कि दिजाइनर अपने सबसे फेवरेट दिजाइन पर कुछ उनीक मार्किंग को छोड़ना पसंद करते थे उस मार्किंग में या तो वो लोग अपना नाम लिखते थे या फिर कोई सिंबल बना देते थे बगर किसी ने भी ये नहीं सुना था कि कोई डिजाइनर अपने डिजाइन पर किसी और का नाम लिखना पसंद करता था डेविट उस बड़ी सी स्क्रीन को इस थारा घूर कर देख रहा था जैसे कि उसने किसी भूत को देख लिया था उसके माते से पसीना चूट रहा था और उसका दिल तेजी से ढड़क रहा था लोगों ने कॉमेंट करते हुए कहा अरे ये सब क्या हो रहा है आखे डेविट के डिजाइन पर आदी मुखर जी का नाम क्यों लिखा हुआ है कहीं किसी ने पीछे से कुछ बदल तो नहीं दिया आदी मुखर जी ने डेविट से अभी अभी पूछा कि क्या उसने खोद इस कपड़े पर एमब्रॉइडरी की थी या नहीं और डेविट ने काफी confidently हामें जवाब दिया था ओ माई गॉड ये कितना shocking twist है कहीं डेविट ने सच में आदी मुखर जी के designs को चोड़ी तो नहीं किया है अगर ऐसी बात है तो मुझे डेविट की बाकी सारे designs पर भी शक हो रहा है जब डेविट ने अपने आस-पास खड़े लोगों की discussion को सुना तो उसके होश ओड़ गए और वो unconsciously एक direction में देखने लगा उसने मन ही मन में कहा ए भगवान रागनी मेडम के चहरे का expression भी बहुत बुरा लग रहा है डैमिट अब मैं क्या करूँ ये सब कैसे हो गया आदी मुखरजी तो सिर्फ एक बेवकोफ इंसान है जिसे खुद का ही कोई होश नहीं था भला उसने उन दिनों इस कपड़े पर अपने नाम के एंब्रोइडरी करने के बारे में कैसे सोचा होगा कई बार चेक करने के बाद भी मैंने इस बार को नोटिस कैसे नहीं किया उस आदी ने मेरे लिए एक जाल बिछाया और मेरे मुझ से ये तक बुलवा दिया कि मैंने खोद इन कपड़ों के अंब्रोइड रिगी है हला अब मैं इस बार को कैसे बदल सकता हूँ उफ इसके बारे में सोचकर भी मेरा सर फटा जा रहा है इस पॉइंट पर लरेन फैशन सोसाइटी के प्रेजिडेंट स्टेज पर गए और उन्होंने खोद स्लीव्स के अंदर वाला हिस्सा देखा बड़े ध्यान से इंस्पेक्शन करने के बाद उन्होंने देखा कि सारे के सारे छे कपड़ों पर स्लीव्स के अंदर वाले हिस्से पर आदी मुखर जी का नाम इस तरह लिखा गया था जो काफी मुश्किल से नोटिसेबल था ये देखकर भीड में मौजूद सारे लोग दंग रह गए तक कि लाइफ स्ट्रीमिंग पर जुड़े हुए सारे लोग भी काफी शौक लग रहे थे और किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि वहां क्या हो रहा था लोगों को यकीन नहीं हो रहा था कि डेविड के दिजाइन किये गए हरे कपड़ों पर आदी मुखर जी का नाम था स्टेज पर खड़े प्रेजिडेंट ने सारे कपड़ों को चेक करने के बाद डेविड की तरफ देखते हुए उससे पूछा अपना नाम सुनकर डेविड अपने होश में बापस लोटा उसने खुद को काम डाउन करने की कोशिश की और एक सरप्राइस एक्सप्रेशन के साथ उसने गुस्से में कहा अव कुद इट बी? इस इस जुस्से में गाँ वाइ वुद आ देखता पूछ वाइड नेम अपने होश में टेखते विड अपने होश में अपने होश में होश में डेविड कर बाइविड के साथ दूकर के व प्रेजिदेंट की चेहरे का एक्स्प्रेशन काला पढ़ गया और उसने भीड से पूचा देविड की चहरे का एक्सप्रेशन बिल्कुल नहीं बदला और उसने जवाब देते हुए प्रेजिडेंट से कहा इंडीड दाइसा तो नहीं कि किसी ने चुपके से इन कपड़ों के साथ छेड़खानी की हुँ मुझे लगता है ऐसा हो सकता है ऐसा ही हुआ होगा नहीं तो मुझे इसके पीछे कोई सेंस दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि आदी मुखरजी फैशन इंडस्ट्री में अन्जान था तो इसलिए उसकी तुलना में सब लोग सब कॉंशिसली डेविड पर फरोसा कर रहे थे डेविड के रेप्युटेशन की बजा से सब लोग नाचरली ये सोचने लगे कि शाहिद किसी ने चुपके से कपरों के साथ छेड़ खानी की होगी जब प्रेजिडेंट ने भी सब की बाते सुनी तो वो भी सोच में ढूप गया और फिर उसने कहा इंडेज, वी कांट रूल आउट पॉसिपिलिटी दाथ इस लटर्स माइट विए बिए बाते सुनी और सब लोगों की डिसकेसशन सुनी जो कि उसकी एक्सपेक्टेशन जैसा ही था तो उसने एक चैन की सांस ली मगर इससे पहले कि डेविट इस बात से खुश हो पा था उसने देखा कि आदी मुखर जी जो की प्रेजिडेंट के पास खड़ा था उसने काफी डिटर्मेंट लगते होई कहा आदी मुखर जी की ये बात सुनकर अचानक सब लोगों की नजरें उस पर पढ़ी और प्रेजिडेंट ने परिशान लगते होई आदी से पूछा क्योंकि कुछ देर पहले आदी मुखर जी ने कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट दिखाया तो इसलिए इस बार किसी ने भी उसे बेईज़त नहीं किया बलकि सब लोग अब अपनी सांसे थाम कर आदी मुखर जी के जवाब का इंतिजार करने लगे आदी मुखर जी ने एक ड्रेस की स्लीव्स को ऊपर फोल्ड किया और उसने जवाब देते हुए प्रेजिडेंट से कहा आदी मुखर जी की कही ये बात सुनकर लोग सोच में पढ़ गए क्योंकि किसी को भी इस बात की कोई जानकारी नहीं थी कि double-sided three-fold embroidery क्या चीज थी जब लोगोंने इस अजीब सी टेखनीक के बारे में सुना तो लोग आपस में दुबारा डिसकस करने लगे अरे अब ये double-sided three-fold embroidery क्या चीज है मुझे नहीं पता मैंने तो इसके बारे में पहले कभी नहीं सुना मैंने double-sided embroidery के बारे में तो सुना है वो एक काफी मुश्किल embroidery की टेखनीक है single-sided embroidery में सिर्फ front part delicate लगता है मगर पीछे का हिस्सा पूरी तरह से neglect किया जा सकता है मगर double-sided embroidery में आगे और पीछे दोनों sides एक जैसा neat और equal तरह से distributed लगना चाहिए वहां मौझूद इंडियन लोग भी आदी मुखर जी की कही बात को समझ नहीं पाए ऐसी में जब industry के इंडियन लोग ही इसके बारे में थोड़ा बहुत समझ पाए तो foreigners का इस बात का मतलब समझना तो काफी दूर की बात थी यही वज़ा थी कि वहां मौझूद हर एक इंसान काफी हैरान लग रहा था ठीक उसी वक्त वाइट कलर का सूट पहने एक middle aged आदमी उठकर stage की तरफ चल कर गया जब लोगों ने देखा की वह आदमी कौन था तो भीर में मौझूद लोगों ने तुरंट excitedly चिलना आते हुए कहा अरे यह तो निखिल अरोडा है हाँ बिलकुल अब निखिल अरोडा ही बता पाएंगे की यह क्या चीज है प्रेजिडेंट काफी परेशान लग रहा था मगर जब उसने देखा कि निखिल अरोडा stage की तरफ चल कर आ रहा था तो उसने एक चैन की सांस लेते हुए कहा निखिल अरोडा ने मुस्कुरा कर प्रेजिडेंट की तरफ देखा और उसने जवाब देते हुए कहा इतना कहनी के बाद निखिल प्रेजिडेंट के पास खड़े आदी मुखर जी के तरफ देखने लगा और उसने मन ही मन में कहा पहली बार जब मैंने इस लड़के को गोल्डन अवार्ड में देखा था तब मैंने देखा कि लोगों ने कहा इसने डेविड के डिजाइन स्टाइल को कॉपी किया है मगर अंत में अपने काबलियत की वज़ा से फुल स्कोर के साथ इसने गोल्डन अवार्ड जीता था मगर मैंने कभी इस बात की उमेद नहीं की कि आज मैं फिर से इस तरह की सिच्वेशन में इस आत्मी से मिलूँगा आदी मुखर जी ने काफी काम अंदास के साथ निखिल अरोडा के तरफ देखा सब की क्यूरियस और नर्वस नजरों को फेस करते होए निखिल अरोडा ने आदी मुखर जी से अपनी नजरे हटाई और कपड़ी की स्लीप्स के हर एक पार्ट को क्लोसली इंस्पेक्ट करने लगा जहां पर आदी मुखर जी का नाम एमरोडर किया गया था वक्त गुजरता रहा और फिर फाइनली निखिल अरोडा ने उस कपड़ी की स्लीप से अपना हाथ हटाया निखिल अरोडा ने भीड में मौझूद लोगों की तरफ देखा और उसने धीमी आवाज में सबसे कहा इंडियन एम्ब्रोडरी आम तोर पर सिंगल साइडिड होती है मगर एक और एम्ब्रोडरी की टेक्निक होती है जो जादा डिफिकल्ट है और उसका नाम डबल साइडिड एम्ब्रोडरी है डबल साइड एम्ब्रोडरी इंडिया के सबसे excellent ethnic traditional craft में से एक है येक ऐसा style है जो एम्ब्रोडरी का ही एक variant है और इसे हम both sides shine के नाम से भी जानते हैं इसे एक ही material पर बनाया जाता है एक embroidery process के जरिए images को दोनों तरफ से embroider किया जाता है जिसके outline बिल्कुल same होते हैं और दोनों तरफ की images equally delicate होती है और दिखने में दोनों ही काफी खुबसुरत होती है निखिल अरोडा की बात सुनकर किसी ने काफी impatient लगते होई पूछा Mr. Nikhil, तो फिर double sided threefold embroidery जिसके बारे मिस्टर आदी मुखर जी ने हमें बताया वो क्या चीज है निखिल अरोडा ने अपनी बात continue करते होई सब को समझाया double sided embroidery एक ऐसा अंजान style है जिसे हम double sided multi color embroidery बुलाते हैं जैसा कि टेकनीक का नाम है इसका मतलब दोनों तरब से एक ही जैसी embroidery दिखती है मगर उनके रंग अलग होते है अपनी ये बात कहने के बाद निखिल अरोडा कुछ देर के लिए रुग गया और उसने थोड़ा और emotional लगते हुई कहा बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि एक और difficult embroidery की टेकनीक होती है और ये वही टेकनीक है जिसके बारे में डिजाइनर आदी मुखरजी ने हमें बताया था और वो double sided three fold embroidery है double sided three fold embroidery double sided multi color technique के foundation पर invent किया गया था इस embroidery के product वैसे अलग-अलग होते हैं इसकी needle work अलग होती है और ये दोनों तरफ से अलग रंके होते हैं इस तरह से दोनों तरफ से अलग चीज़ें दिखती है अलग needle work दिखती है और अलग रंक दिखते हैं अलग design, अलग needle, अलग colors इसलिए इसका नाम double sided three-fold embroidery है पास में खड़ी प्रेजिडेंट ने अपने translator से निखिल अरोडा की कही बात का मतलब समझा और उसने काफी हैरान लगते होई कहा आँ, is that so? भीड में मौजूद लोगों ने भी काफी हैरान लगते होई comment किया ये कितना magical है मुझे तो यकीन नहीं होता कि ऐसी भी कोई embroidery की technique होती है जहां एक साथ दोनों तरफ से अलग pattern और अलग color दिखाई दे सकते है वहां मौझूद हर एक इंसान इस impressive Indian traditional technique के बारे में सोच रहा था जिसके बारे में निखिल अरोडा ने अभी explain किया इस point पर निखिल अरोडा ने अपनी बात पूरी करते हुए सब से कहा मैंने इस काम को ध्यान से देखा है जो character design इन छे कपड़ों के set पर use किया गया है वो वाकई में double-sided three-fold embroidery का ही method है इसका मतलब यह है कि इस part के embroidery एक ही वक्त में पूरी की गई थी और ऐसा बिल्कुल भी possible नहीं है कि इसे बात में कोई add-on कर सकता था या फिर छेड़ खानी करके बदल सकता था जैसे ही निखिल अरोडा ने अपनी ये बात पूरी की तो वहां मौजूद हर एक इंसान अपने होश में वापस लोटाया सबके चहरी पर एक ऐसा expression चाया हुआ था जैसे कि उन्हें किसी चीज़ का एहसास हो गया लोग उन्हें कॉमेंट करते हुए आपस में कहा इसका मतलब यह है कि एंब्रोइडरी को एक ही बार में बनाया जा सकता था इसके बाद जब डेविड ने निखिल अरोडा के कहे शब सुने तो वो पूरी तरह से अपनी जगा पर जम गया वो अपनी चहरे पर काम expression को और maintain नहीं कर पाया उसका शरीर पसीने से लथफ़त हो गया और उसके माथे पर जो पसीना था वो जमीन पर तपकने लगा इस तरह के माहौल में डेविड अपने इमेज के बारे में बिल्कुल भी सोच नहीं पाया उसने अपनी स्लीव्स को ऊपर रॉल किया और अपने माथे से तपक रहे पसीने को पहुँच लिया फिर डेविड ने कापती हुई आवाज में सबसे कहा दरसल सच तो ये है कि इन कपड़ों में मैंने आदी मुखर जी के नाम के अम्ब्रॉइडरी अपने हाथों से की थी मैं डिजाइनर आदी मुखर जी के डिजाइन को बहुत पसंद करता हूँ तो इसलिए खुद को मोटिवेट करने के लिए मैंने अपने डिजाइन पर उनके नाम के अम्ब्रॉइडरी कर ली थी इतना कहने के बाद डेविड खुद को तसली देने लगा और उसने मन ही मन में कहा हाँ, हाँ बिल्कुल ऐसा ही हुआ था तो क्या हुआ अगर मेरे डिजाइन पर आदी मुखर जी का नाम लिखा हुआ है मेरे डिजाइन पर जिसका नाम हो उसकी चॉइस सिर्फ मेरी होनी चाहिए जब निखिल अरुडा ने डेविड की कही ये बात सुनी तो वो हसने लगा और उसने डेविड से कहा डबल साइडिड थ्री-फोल्ड एम्ब्रोइडरी एम्ब्रोइडरी की दुनिया का सबसे हाइस लेवल का स्किल है यहां तक की बड़े-बड़े तिकज़ भी इस तरह की स्किल को परफेक्शन के साथ निभा नहीं पाते है मगर डारेक्टर डेविड आप हम सब के सामने ये कह रहे हो कि यह डबल साइडिड थ्री-फोल्ड एम्ब्रोइडरी आपने की है तो क्या आप हमें अभी इसी वक्त इस बात का सबूत दे सकते हो निखिल अरोडा ने डेविड से इस बात का सबूत इसी लिए मांगा क्योंकि कुछी देर पहले डेविड ने खुद आदी मुखर जी से कहा था कि वो ये बात साबित करने के ये तयार था कि वो एम्ब्रोइडरी खुद उसने अपने हाथों से बनाई थी जैसे ही निखिल अरोडा ने अपना सवाल पूरा किया तो डेविड खुद को और रोक नहीं पाया और उसकी चहरे पर उसकी हार साफ दिखाई दी रही थी वो अब जाधा देर तक सीथे खड़ा नहीं हो पाया और वो हार कर अपने घुटनों के बल बैट कया इस पॉइंट पर इंडियन फान्स जो कि कुछ दिर पहले हिस्ट्री ब्रेंट को डिफेंट कर रहे थे और आदी मुखर जी की बेज़धी कर रहे थे उन सब की बोलती बंद हो गई लोगों को यकीन नहीं हो रहा था कि फैशन इंडस्ट्री के लोग इतने बुरे खेल खेल सकते थे लोगों ने हैरानी के बारे कॉमेंट करते हुए कहा क्या ये सब क्या हो रहा है इसका मतलब ये है कि ये डिजाइन डेविड की नहीं है बलकि ये आदी मुखर जी की डिजाइन है ओ माई गॉड इसका मतलब तो ये हुआ कि डेविड शुरुआत से ये जूट बोलता हुआ आ रहा है उसने वाकई में सोल ब्रेंट के डिजाइन की चोरी की है और इसका मतलब ये भी हुआ कि उसके सारे फेमस डिजाइन असल में आदी मुखर जी के डिजाइन है मगर ये सब कैसे हुआ मुझे तो अपनी आउगो पर विश्वास नहीं हो रहा है लोगों के हरानी भरे कॉमेंट के बीच कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्होंने हार नहीं मानी और उन्होंने हिस्ट्री ब्रेंट को डिफेंट करते हुए कहा अगर ये बात साबित भी हो गई है कि ये डिजाइन डेविड ने खुद नहीं बनाया तो इससे ये साबित नहीं होता कि बाकी सारे डिजाइन भी डेविड के नहीं थे मगर इस तरह के कॉमेंट्स को कही सारे लोगों ने बैकलैश करते हुए कहा कुछ लोग बाकी लोगों को बेवकूफ बुला रहे हैं मगर मुझे लगता है कि वही लोग असल में बेवकूफ हैं बात अब इस हद तक पहुँच चुकी है मगर इसके बावजूद भी कुछ लोग देविड के एक्शन को जस्टिफाइ करने के कोशिश कर रहे हैं अगर ये डिजाइन आदी मुखर जी ने नहीं क्रियेट किया तो फिर बिना किसी मेहनत के क्या आदी मुखर जी इतनी सारी चीज़ें क्रियेट कर पा था ये बात तो अब साफ हो चुकी है कि डेविड के रिलीज किये गए कोई भी डिजाइन उसके अपनी नहीं थे इसके बावजूद भी उसने सब के सामने ओरिजिनल डिजाइनर बढ़ने का ढोंग किया और दुनिया को चक्मा दिया इसके अलावा उसने सब के सामने अपने स्किल को लेकर भी काफी शू आफ किया बगर अब जब उसने देखा कि उन कपड़ों पर आदी मुखरजी का नाम था तब भी उसने माफी मांगने के बारे में नहीं सोचा बल्कि वो उल्टा यही इल्जाम लगाने लगा कि किसी ने चुपके से कपड़ों के साथ छेड़गा नहीं की होगी और जब डबल साइडिट थ्री फोर्ड एंब्रोइडरी टेकनीक के नाम से उसका जूट पकड़ा गया तो उसके अंदर इतनी शर्प नहीं थी कि वो अपना किया कबूल कर लेता बलकि उसने बड़ी बेशर्मी के साथ सबको ये बताया कि उसने जान बूझ कर इन कपड़ों पर आदी मुखर जी के नाम की एमरोइड रिखी ताकि वो खुद को मोटिवेट कर सके अगर निखिल अरोड जी उसके चेहरे पर कसकर तमाचा नहीं मारते तो शायद वो इनसान कभी हार नहीं मानता एक ब्रैंड के चीफ डिजाइनर होने के नाते और इंटरनेशनल ओरियेंटल स्टाइल का सो कॉल लीडिंग फिगर होने के नाते डेविट के शब्द और उसके एक्शन काफी इंकंसिस्टेंट है शुरू से लेकर अन तक वो सिर्फ हमसे जूट बोलता हुआ आया है क्या हम ऐसे इनसान के बातों पर भरोसा कर सकते हैं ऐसे में तो ये बात भी साफ है कि उसका पुराना फेमस वर्क उसकी ओरिजिनल क्रियेशन है ही नहीं चाहिए कुछ भी हो जाए इस बार हम सब आदी मुखर जी के साथ खड़ी है कई सारे लोगों का सपोर्ट देखकर कुछ लोगों ने एक सवाल उठाते हुए कहा मगर आदी मुखर जी के डिजाइन को डेविट क्यों चुराएगा तभी अचानक सब की नजरें यहां तक की प्रेजडेंट और निखिल अरोडा की नजर आदी मुखर जी बरपड़ी